नमस्कार और आपने लोगिन किया है रेस्लिंग न्यूज हिंदी यूट्यूब चैनल तो गाईज इस वीडियो में बात करेंगे 15 अक्टूबर को हने वाली WWE Monday Night Raw को लेकर कि शायद यहाँ पर हमें Universal Champion Roman Reigns देखने को नहीं मिलेंगे मैं जानता हूँ कि आपको यह सुनकर थोड़ा सोक जरूर लगा होगा क्योंकि Universal Champion Roman Reigns लगबगे WWE Monday Night Raw के हर एपिसोड में नजर आते हैं और उनके Universal Champion बनने के बाद पहली वारेसा हो सकता है कि वह हमें Raw के एपिसोड में नजर ना आए तो गाईज 15 October को होने वाली WWE Monday Night Raw का एपिसोड कुछ इगंटो बाद सुरू होने वाला है और मैंने इसकी Preview वीडियो भी बना दी है जो कि आप जाकर देख सकते हैं और साइध इस Monday Night Raw के एपिसोड में Roman Reigns नहीं आएंगे और यह मैं इस लिए कह रहा हूँ पर यहाँ कहीं भी Roman Reigns का नाम नहीं है यानि कि ओपिसिल तोर पर Monday Night Raw के इस एपिसोड के लिए Roman Reigns का कोई भी मेंच और शेगमेंट तहीं नहीं किया गया है और यहाँ पर Roman Reigns के साथ साथ Brorn Sturman को भी इस लिश्ट में नहीं जोड़ा गया है यानि कि ओपिसल तोर पर वह भी इस Monday Night Raw के एपिसोड के दोरान नजर नहीं आएंगे अलंकि ऐसा हो सकता है कि कल Monday Night Raw में होने वाले डीन एम्रोज और डॉल्फ जिगलर के मेच के दोरान Roman Reigns डीन एम्रोज की मदद करते हुए नजर आ सकते हैं तो जैसे कि Monday Night Raw के इस एपिसोड में सेथ रोलिंस का मेच डू मेकंटर के साथ और डीन एम्रोज का मेच डॉल्फ जिगलर के साथ वरल्ड कप कौलिफिकेशन के लिए होने वाला हैं तो इसी दोरान Roman Reigns हमें यहाँ पर नजर आ सकते हैं और वह अगर यहाँ पर नजर नहीं आते हैं तो जाहिर श्री बात है कि Monday Night Raw के इस एपिसोड के दोरान हमें Roman Reigns कहीं भी नजर नहीं आने वाले हैं और मुझे लगता है कि शायद यहाँ पर Roman Reigns डी ने अमरोज की मदद करते हुए नजर आने वाले हैं तो इस पर क्या है आपके ख्याल कमेंट करके जरूर बताएं उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में धन्यवाद